हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज हम देखने वाले हैं जो हमारा कंप्यूटर का संपूर्ण ज्ञान है, ये आज के हमारी क्लास फाइव होगी और इसमें हमारा जो टॉपिक है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम। ये हम जितना भी हमारा टॉपिक है ये एज पर सिलेबस चल रहे हैं और सिलेबस के अकॉर्डिंग जितनी भी चीज़ें होंगी सारी हम इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे जो Telegram Channel है तो वहाँ पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको ये क्लास फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ की क्लास चाहिए तो उसका जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाके हमारी क्लास देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो क्लास वन टू फोर है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कंप्यूटर की जितनी भी क्लासेस है आप सारी देख लीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों? क्योंकि जो आपका ये कंप्यूटर की क्लास है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम यहाँ पे जितना भी टॉपिक है एज पर सिलेबस पूरा का पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। तो आज हम देखने वाले हैं जो हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम की क्लास है, इसमें हम क्या क्या देखेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। इसमें कुछ हम देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम बताएंगे क्या क्या चीज़ें होती हैं। इसमें एग्जांपल बताएंगे कि WINDOW 95, 98, Vista 2000, XP, ये सारे हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। कुछ फुल फॉर्म भी बताएंगे जो exam में कई बार पूछे गए हैं और साथ ही साथ इसके टाइप भी डिस्कस करने वाले हैं कि हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कितने टाइप के होते हैं। और जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं कई बार exam में पूछ लिया जाता है कि हमारा उबंटू क्या है या फिर UNIX LINUX क्या है। तो आपको अगर ये वीडियो आप नहीं देखेंगे तो आप वहाँ पे गलत कराएंगे, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम किसी को नहीं समझ में आता कि UNIX LINUX क्या है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है या WINDOW है। तो आप इसको पूरा देखिएगा, असेंबलर सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो आप ये वीडियो पूरा शुरुआत से आखिरी तक देखिए, जिससे आपको इससे रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल सक जाए। तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने हमारे जो Telegram Channel है उसे ज्वाइन कर लिया होगा। क्यों? क्योंकि आपको वहाँ पे सारी की सारी हमारी पीडीएफ मिल जाती है और जो हमारी क्लास क्लास आपका वन टू थ्री और फोर वो आप हमारा डिस्क्रिप्शन में जाके उसको नीचे लिंक मिल जाएगा, आपको वहाँ पे जाके इसको देख सकते हैं। और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब देखने वाले हैं कि देखिए अब जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब कोई भी चीज़ स्टार्ट करने से पहले आपको उसको चीज़ को समझना है। क्यों? क्योंकि अगर आप उसको सही से नहीं समझ रहे हैं, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, अगर इसको आप नहीं से समझेंगे सही से तो आपका exam में पूछा जाएगा तो आप उसे सही नहीं कर पाएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्रामों का एक सेट होता है। मतलब हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ये एक प्रोग्राम्स का एक सेट है जो कंप्यूटर के संसाधनों को मैनेज करने के लिए डिज़ाइन किया जाता है। मतलब जो हमारा कंप्यूटर होता है, जो हमारा देखिए जो हमारा कंप्यूटर होता है उसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आइकन होते हैं, आपकी मूवीज़ होती हैं, म्यूज़िक होता है।
कैड होता है जो ड्राइंग करने के लिए होता है, तो ये सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए एक क्या करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या किया जाता है, डिज़ाइन किया जाता है। क्या किया जाता है, डिज़ाइन किया जाता है, जिससे कंप्यूटर ईजिली वर्क कर सकता है और जो उसे हम कोई टास्क देते हैं वो उसे कंप्लीट कर देता है। ठीक है, तो क्या है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम? ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे प्रोग्राम्स का एक सेट होता है जो कंप्यूटर के संसाधनों को मैनेज करने के लिए डिज़ाइन किया जाता है और जिसमें कंप्यूटर को क्या होता है, स्टार्ट करने, प्रोग्राम और मेमोरी को मैनेज करना और इनपुट आउटपुट डिवाइस के बीच के वर्क्स को समय करना होता है। ठीक है, मतलब क्या होता है, जब हम कंप्यूटर को जब जब देखिए हमारा जो ये इस टाइप का एक कंप्यूटर होता है, ठीक है, जब हम इसमें लाइट ऑन करते हैं, ठीक है, इसमें क्या होता है, हम यूपीएस से आपका यूपीएस से पावर ऑन करते हैं, तो इसमें जब ये स्टार्ट होता है तो स्टार्टिंग से लेकर हमारे जो भी प्रोग्राम होते हैं इसमें सारी चीज़ें होने के बाद इसको बंद करने तक का जितनी भी चीज़ें होती हैं ये किस पे डिपेंड होती हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम पे डिपेंड होती हैं। ठीक है, और ऑपरेटिंग सिस्टम को शॉर्ट में ओएस भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो अगर हम बात कर लेते हैं कि अब आपको समझ में आ गया कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा होता है, अपने सिस्टम में आपको नहीं पता होगा तो मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे हमारा operating system window 95, 98, Vista 2000, XP, ये सब हमारे क्या है, ये सब हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आपको पता होना चाहिए ये सारे क्या है, हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओएस है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि विंडो 95, 98 क्या है, तो आपको पता होना चाहिए ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, और कुछ इसमें और बहुत सारे टर्म्स आ जाते हैं, बेसिक चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे आपका बी आई ओ एस, इसका फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए इसका फुल फॉर्म क्या होता है आपका, basic basic input output system होता है। ठीक है, पी ओ एस टी का क्या होता है full form, power on self start होता है। ठीक है, बूटिंग और बर्न दो ये वर्ड्स हैं, ये भी मैं आपको बता देता हूँ क्यों, क्योंकि ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जो ये हमारा होता है वो मैं बता दूं, जब हम जब हम अपने कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करते हैं, ठीक है, जैसे ये देखिए हमारा ये कंप्यूटर हो गया, ठीक है आपका, और ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, आपका यूपीएस हो गया। ठीक है, जब हम यूपीएस होता है और ये एक आपका होता है क्या होता है, सीपीयू होता है। ठीक है, यूपीएस से ये कनेक्ट होता है और यहाँ पे ये चीज़ें कनेक्ट होती हैं। तो जब हम यूपीएस को ऑन करते हैं तो जो हमारी लाइट होती है वो आपके सीपीयू में पहुँच जाती है और सीपीयू में हमारा क्या होता है, एक ऐसा मदरबोर्ड लगा होता है। क्या होता है, मदरबोर्ड लगा होता है। ठीक है, जब ये मदरबोर्ड पे सप्लाई जाती है, जब मदरबोर्ड पे सप्लाई जाती है तो कंप्यूटर में यहाँ पे स्क्रीन पे आपको बूटिंग सा लिखा दिख जाएगा। ठीक है, बूटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या होता है इसके बारे में आपको बता दूं। जैसे देखिए हमने क्या किया, यूपीएस से लाइट ऑन करी तो हमारा सीपीयू में गया, सीपीयू में जैसे ही लाइट पहुंची वो आपके मदरबोर्ड पे पहुंची, तो मदरबोर्ड में ही हमारा बी आई ओ एस नाम की एक चिप लगी होती है। ठीक है, इसको हम रोम चिप भी कहते हैं। कौन सी? रोम चिप भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये लगी होती है और इसके बाद क्या होता है, जो बी I S chip में बहुत सारे एक्सपेंशन स्लॉट होते हैं, ड्राइवर होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, बहुत सारे हम क्या करते हैं, जो प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है, प्रोग्राम्स और इंस्ट्रक्शन, प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शन को हमारा रैम में रैम में लोड करने को ही हमारा क्या कहा जाता है, बर्न कहा जाता है। जो हमारा बर्न क्या होता है, देखिए ये हमारी रैम चिप होती है, ठीक है। रैम चिप में जो हम प्रोग्राम्स और इंस्ट्रक्शन, प्रोग्राम्स और इंस्ट्रक्शन को इसमें डालने के लिए जो मेथड का यूज़ किया जाता है उस मेथड को क्या कहते हैं, उस मेथड को हम बर्न कहते हैं, ये याद रखना है, ठीक है। और कंप्यूटर को स्टार्ट करना है, जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट तो अगर वो सही से स्टार्ट हो जाता है तो स्टार्ट करने की जो मेथड होता है, प्रक्रिया होती है, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम बूटिंग कहते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। और एक चीज़ ये भी होती है, एक और वर्ड है एरर कोड, ये आपको पता होना चाहिए। क्या? एरर कोड। कई बार एग्जाम में एरर कोड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्या होता है, जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं, ठीक है, जब हम कंप्यूटर को ऑन ऑन करते हैं तो जो हमारा बी आई ओ एस होता है, कंप्यूटर को ऑन करने से पहले वो सारी चीज़ें चेक करता है कि जो हमारा, देखिए, जो हमारा कंप्यूटर हो गया, कंप्यूटर में आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, मॉनिटर हो गया, ये सारी चीज़ें, रैम हो गया, रोम हो गया, मदरबोर्ड हो गया, ये सारी चीज़ें मतलब प्रॉपर काम कर रही हैं, नहीं कर रही हैं। अगर ये सारी चीज़ें सही से काम कर रही हैं तो आपका जो कंप्यूटर सिस्टम है ईजिली वो ऑन हो जाएगा। और अगर ये सही से काम नहीं कर रही हैं तो उसमें आपका क्या एरर कोड शो करने लगेगा। आपका जो मॉनिटर होगा, ठीक है, आपके मॉनिटर स्क्रीन पे एरर कोड, कैसा एरर कोड शो होने लगेगा, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी किस चीज़ में कोई प्रॉब्लम कर रही है, मतलब हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर में कोई चीज़ प्रॉब्लम कर रही है तो वो उसमें शो करने लगेगा। तो ये आपको पता होना चाहिए, जो मैंने आपको बता दिया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है मैंने, आपको याद रखनी है आपको ये चीज़ें। और एक दो चीज़ें और मैं आपको बता दूं इससे रिलेटेड जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, जैसे जो हमारा कंप्यूटर होता है, ठीक है, कंप्यूटर जो होता है हमारा कंप्यूटर, वो क्या करता है, वो हमारी जो हम कोई भी उसे लैंग्वेज देते हैं वो नहीं समझता है, वो सिर्फ और सिर्फ कौन सी भाषा समझता है, बाइनरी कोड समझता है। बाइनरी कोड कौन सा होता है, ज़ीरो और वन होता है, ठीक है। जो कंप्यूटर होता है सिर्फ बाइनरी कोड समझता है या मशीन लैंग्वेज को समझता है, और मशीन लैंग्वेज आपका बाइनरी कोड में लिखी जाती है। और मैंने एग्जांपल की बात बताई है तो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के जो एग्जांपल है window eight, ninety eight, Vista, XP, Linux, आपका UNIX, ये आपके क्या हो गए, ये आपके एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। MS DOS, ये सारे हमारा क्या हो गए, ये सब हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल हो गए। अब हम देखते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम से आगे तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम कितने पाँच टाइप के होते हैं, real time operating system, time sharing operating system, single tasking operating system, batch processing operating system, multi programming operating system. एक जो छठवां है ये थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट है, ये भी है मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये आपको याद रखने हैं, ये सारे चीज़ें हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इन, इनके बारे में शॉर्ट में सारी चीज़ें बता देता हूं, क्योंकि इतना डिटेल में तो नहीं पूछते एग्जाम में, बट थोड़ा शॉर्ट में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो जो हमारा देखिए, जो हमारा पहला आता है आपका रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, इसका जो मतलब मेन फंक्शन होता है, ठीक है, इसका जो मेन फंक्शन या पर्पस की बात कर लें तो ये क्या होता है, जो यूज़र होते हैं, ठीक है, यूज़र को फास्ट टाइम, क्या यूज़र को फास्ट फास्ट रिस्पॉन्स टाइम क्या करता है, उपलब्ध कराता है, ठीक है। जो यूज़र होते हैं उनको फास्ट, उनको क्या फास्ट रिस्पॉन्स फास्ट रिस्पॉन्स टाइम उपलब्ध कराता है, जिससे क्या होता है ये काम ईजिली और वेरी फास्ट कंप्लीट हो जाते हैं। अगर हम इसके एग्जांपल की बात कर लें तो जैसे रेलवे में जब हम रिजर्वेशन करते हैं तो उसमें हम कौन सा मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, real time operating system use करते हैं। कौन सा रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम करेंगे, जब रेलवे का रिजर्वेशन करेंगे तब आपका जो हमारे उपग्रह हो गए वो उपग्रहों का संचालन करने के लिए और हमारे साइंटिफिक रिसर्च के लिए भी हम रियल टाइम का यूज़ करते हैं। तो आपको ये याद रखना है, रियल टाइम का यूज़ मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ करेंगे, रेलवे में रिजर्वेशन के लिए किया जाएगा, साइंटिफिक रिसर्च के लिए किया जाएगा आपका, और आपका जो हमारे उपग्रह हैं उनके संचालन में किया जाएगा। और दूसरा आता है टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये जो टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, जो इसमें क्या होता है, प्रत्येक प्रोग्राम को यूपीएस का बराबर समय मिलता है। जैसे एक हमारा जो यूपीएस होता है, ठीक है, इसमें अगर हम हर काम अलग अलग करेंगे तो जिनका मतलब सारे प्रोग्राम्स को जो टाइम होता है वो सबको बराबर मिल, मिलता है यूपीएस में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, इसमें क्या होता है, इसमें एक टाइम पे एक ही मतलब ए, एक टाइम पे एक ही यूज़र वर्क कर सकता है। बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लें तो इसमें क्या होता है, इसमें जो काम किया जाता है वो एक ग्रुप में किया जाता है। किसमें किसमें करते हैं, इसमें हम क्या होता है, कोई भी काम होता है वो ग्रुप में, समूह में मिलके किया जाता है, ठीक है, सारे काम किए जाते हैं। और इसका एग्जाम्पल की बात कर लें तो जैसे हमारा बैच में हो गया आपका बिलिंग हो गया, ठीक है, बिलिंग हो गया आपका, पे रोल हो गया, ये आपके बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। और मल्टी प्रोसेस मल्टी प्रोग्रामिंग है जो बहुत सारे ऐसे मतलब ऐसे सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा एक से अधिक प्रोग्राम जब यूज़ किया जाता है, जब मल्टी मतलब एक से अधिक प्रोग्राम यूज़ किया जाता है और उसमें क्या होता है, टाइम हमारा क्या होता है, निश्चित समय दिया होता है, हर वर्क को एक निश्चित समय दिया जाता है यूपीएस के लिए। और मल्टी प्रोसेसिंग जब बहुत सारे काम एक साथ पैरेलल करने होते हैं, कैसे करने होते हैं, पैरेलली वर्क करने होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, मल्टी पर मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम में काम करते हैं।
तो इसी के साथ इनके जो टाइप थे वो सारे आपके ख़त्म हो गए। अब मैं कुछ आपको इम्पोर्टेंट operating system के नाम बता रहा हूँ, वो आपको याद रखना है। क्यों? क्योंकि कई बार exam में इनका आपका पूछ लिया जाता है, जैसे आपको पूछ लिया गया इनमें से कौन सा operating system नहीं है, तो आपको बहुत सारे नाम दे दिए जाएंगे कि इनमें से ये नहीं है, ये मतलब ये दिया हुआ MS Word हो गया, एम एस WINDOW हो गया आपका, ये UNIX हो गया, LINUX हो गया, उबंटू हो गया। अगर आपको ये पता नहीं है कि ये operating system है तो आप इनको गलत करके आ सकते हैं। तो आप इसको ध्यान से देखिए, जिससे इससे रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन गलत नहीं हो आपकी अगर exam में आती है। और कुछ चीज़ें जो इनकी डिटेल्स हैं वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि कुछ भी exam में पूछा जा सकता है। तो MS Word क्या होता है? MS Word की अगर फुल फॉर्म की बात कर लें तो ये आपका माइक्रोसॉफ्ट डिस्क operating system होता है, ठीक है। और ये कैसा होता है? ये आपका नॉन ग्राफिकल यूजर, मतलब नॉन ग्राफिकल इंटरफेस होता है, ये याद रखना है आपको, नॉन ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है, ठीक है। ये जो है नॉन ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है जो MS DOS है। अगर हम एम एस WINDOW की बात कर लेते हैं तो ये हमारा कैसा है? ये ग्राफिकल, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है, तो इसको शॉर्ट में जी यू आई भी कहा जाता है। इसका exam में कई बार फुल फॉर्म भी पूछा गया कि जी यू आई का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो इसमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है और जबकि हमारा MS DOS में नहीं होता है, ठीक है, सॉरी MS DOS में नहीं होता है, इसमें होता है। अगर इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं तो कौन-कौन से होते हैं, तो WINDOW 95, WINDOW 98, WINDOW XP हो गया आपका, WINDOW विस्टा हो गया, फिर WINDOW 7 और WINDOW 8, और इस समय जो हमारा WINDOW 8 ये भी आ गया और WINDOW 10 भी इस टाइम बहुत ही तेज़ी से वर्क कर रहा है। और इसको मतलब क्या करना है, इसमें काम करना और इसे सीखना बहुत ही इजी होता है। WINDOW में अगर हम वर्क कर रहे हैं या फिर इसे लर्न कर रहे हैं तो हमारे लिए बहुत ही इजी है, ठीक है। तो ये आपको इतने एग्जाम्पल मैंने बताए, ये सारे के सारे आपको याद रखने, ये आपके सारे सारे क्या है, operating system है, ठीक है। और operating system जो होता है ये आपके दो चीज़ों पे, दो चीज़ों पे वर्क करता है, एक एफ ए टी होता है, एक एन टी एफ सी होता है, ये भी आपको रखना, याद रखना है। अगर एफ ए टी का फुल फॉर्म की बात करें तो ये क्या होता है, फाइल लोकेशन टेबल होता है, ठीक है, फाइल लोकेशन टेबल होता है। और इसकी बात कर लेते हैं तो ये आपका होता है एंटी फाइल सिस्टम होता है, ठीक है। ये आपको यूज मतलब याद रखना है, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं इनके। ये देखिए आपके इनके फुल फॉर्म क्या है और ये किस चीज़ में ये आपका जी यू आई है, और जबकि हमारा डॉस जो होता है ये हमारा जी यू आई नहीं है। जी यू आई की बात कर लेते हैं तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब UNIX और LINUX हो गए, ठीक है, ये दो हैं, ये भी दोनों आपके क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। तो इनकी अगर बात करें तो UNIX था जो हमारा है, इसका जो हमारा इनको कि, किसने बनाया था, केम थॉम्सन, क्योंकि कई बार पूछा गया है कि UNIX किसने बनाया है, केम थॉम्सन, डेनिस रिचिस और डॉगलस मैक्रो, और एक है आपके जो ओसाना। इन तीनों ने मिलकर UNIX, इन चारों ने मिलकर UNIX का डेवलपमेंट किया है, ठीक है। और जो हमारी जो UNIX थी ये हमारी पहली ऐसी मतलब पहली भाषा है जो मतलब लैंग्वेज है जिसे हमने असेंबली में लिखा गया है। ये कौन सी है, फर्स्ट आपकी है जिसे हमने फर्स्ट लैंग्वेज है जिसे हमने असेंबली भाषा में लिखा गया है, ठीक है। और जब आपका सी प्लस आया तो उसके बाद भी हमने UNIX को किसमें, सी मतलब सी लैंग्वेज में लिखा गया, जिसका नाम क्या दिया गया, कर्नल नाम दिया गया। किसका, कर्नल नाम दिया गया है, ये आपका है, ठीक है। इसके बाद LINUX आ जाता है, तो LINUX क्या है, LINUX भी एक हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, और ये कैसा सिस्टम है, ये आपका open source, open source software है, ठीक है। ये क्या है आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, याद रखना है आपका। जो LINUX क्या है आपका open source, open source software है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि LINUX क्या होता है, तो ये आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ठीक है। इसके बाद दो और आ जाते हैं, एक आपका उबंटू आ जाता है, ये भी आपका क्या है, ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम है। और ये क्या है, कैसा है, इन्वायरमेंटली है, क्या है, ये इन्वायरमेंटली होस्टेड किया जाता है कार्य करने के लिए। और ये क्लाउड बेस्ड, जैसे हमारा क्लाउड है उसी टाइप से ये बेस्ड होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ऐसे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये जो आपके आईफोन की जो भी हमारे टैबलेट्स आते हैं, फ़ोन आते हैं, मतलब टैबलेट फ़ोन या फिर आपके लैपटॉप्स आते हैं, उसमें आपका मैक ऑपरेटिंग सिस्टम डाला गया है, तो ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद देखिए अब आता है हमारा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और हैं जो आपको वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में याद रखनी है। ये आपका ट्रांसलेटर हो गया, ठीक है। ट्रांसलेटर क्या होता है, हमारी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है उसको मशीन लैंग्वेज में चेंज करने के काम आता है, ठीक है। ट्रांसलेटर क्या होता है, ट्रांसलेटर कई बार इससे रिलेटेड एग्जाम में पूछे गए कि असेंबलर क्या है, कंपाइलर क्या है या इंटरप्रेटर क्या है। तो आपको इसको बहुत ही ईजिली और बहुत ही अच्छे से समझ लेना है और याद कर लेना है, साथ ही साथ आपको अपनी नोटबुक में नोट कर लेना है, ठीक है। तो हमारा देखिए ट्रांसलेटर क्या होता है, ट्रांसलेटर क्या होता है, प्रोग्राम की सीरीज होती है जो प्रोग्रामिंग भाषा को मशीन में, मशीन भाषा में चेंज कर देती है। क्या होती है, मतलब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में चेंज करने के लिए ट्रांसलेटर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो हम अब असेंबल, असेंबलर की बात कर लेते हैं। तो असेंबलर क्या होता है, जो हमारी असेंबली, जो हमारी असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में, मशीन को मशीन लैंग्वेज में चेंज करने के लिए हम लोग इसका असेंबलर का यूज़ किया जाता है। और कंपाइलर का किस लिए यूज़ करते हैं? कंपाइलर का यूज़ करते हैं हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज को, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में, मशीन लैंग्वेज में चेंज करने के लिए हम लोग कंपाइलर का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसे हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में चेंज करने के लिए हम कंपाइलर का यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो कंपाइलर होता है ये क्या करता है, पूरे पूरे प्रोग्राम को, जो पूरा प्रोग्राम होता है, ठीक है, पूरे प्रोग्राम को एक साथ वो चेंज करके वो मशीन लैंग्वेज में चेंज कर देता है। और ये क्या करता है, मतलब एक जो बहुत बड़ा प्रोग्राम हो गया आपका, दो तीन पन्ने का प्रोग्राम हो गया, ठीक है, तो ये क्या करेगा कंपाइलर पूरे को कंपाइल करके एक साथ इसको देखेगा, इसको रीड करेगा लाइन वाइज लाइन, और आखिरी में आपको बताएगा कि इसमें क्या एरर है, और आप उस एरर को दूर कर देंगे तो ये इसको मशीन लैंग्वेज में चेंज कर देगा। ये क्या लाइन वाइज आपको नहीं बताता, ये पूरा का पूरा आपको कंपाइल करके पूरे पेज का ही बताएगा। जबकि हम बात कर लेते हैं इंटरप्रेटर की बात कर लेते हैं तो इंटरप्रेटर क्या होता है, ये आपका high level, high level language को, हाई लेवल लैंग्वेज को low machine level, low, low machine language में ये चेंज करता है, ट्रांसलेट करता है। और ये क्या करता है, आपके पूरे प्रोग्राम, जो हमारा पूरा प्रोग्राम है उसको लाइन वाइज रीड करता है और उसमें जो एरर होती है वो आपको लाइन वाइज ही लाइन वाइज सारा एरर कर लेगा और आपको बाद में बताएगा कि इस लाइन में ये एरर है, इस लाइन में ये एरर है। जबकि जो कंपाइलर होता है ये आपका सिर्फ एरर बताएगा कि आपका ये एरर है और आपको ढूंढना होता है, ठीक है। ये देखिए इंटरप्रेटर लाइन वाइज है और कंपाइलर पूरे फाइल का कंपाइल करके बताता है, ये दोनों में difference है, तो याद रखना है। असेंबलर क्या करता है, ये असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में चेंज करता है। कंपाइलर क्या करता है, कंपाइलर आपका हाई लेवल लैंग्वेज को low level sorry high level language को आपको मशीन लैंग्वेज में चेंज करता है और ये पूरे की पूरी फाइल कंपाइल करके बताता है जो एरर होता है। और इंटरप्रेटर क्या होता है, ये हाई लेवल लैंग्वेज को आपको लो मशीन लैंग्वेज में चेंज करता है और ये लाइन वाइज जो चीज़ें होती हैं उसके बारे में ये हमें बताता है। तो ये इन तीनों के बारे में difference था और ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो मैंने आपको बताई, ठीक है। अब इसके बाद हमारा आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और जो मैं आपको बता दूं, उसे आप क्या करना है, मतलब याद रख लेना है, क्योंकि कई बार exam में ये पूछा गया है कि इंटरफेस क्या होता है, ठीक है। क्या इंटर इंटरफेस क्या होता है, तो इंटरफेस की बात कर ले तो इंटरफेस क्या होता है, देखिए कम, एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, देखिए कंप्यूटर ये हार्डवेयर और हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच जो मतलब रिलेशन, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच जो रिलेशन हमारा स्थापित करता है, ठीक है, सिचुएटेड करता है, उसे हम इंटरफेस कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? इंटरफेस कहते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, इंटरफेस का कई बार exam में पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए। जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच हमारा रिलेशन डेवलप करता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम इंटरफेस कहते हैं, ठीक है। अब हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दो टाइप के होते हैं, स्पेशल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और जनरल फंक्शन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो स्पेशल की बात कर लेते हैं। जब हम किसी स्पेशल कार्य को करते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? स्पेशल सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात कर लें स्पेशल वर्क की बात कर लें तो जैसे हमारा मौसम, मौसम विज्ञान हो गया आपका, वायुमंडलीय नियंत्रण हो गया, टिकट का रिजर्वेशन हो गया, तो ये सब हमारे स्पेशल वर्क में आ जाता है, ठीक है। और जर्नल की बात कर लें तो जनरल पर्पज़ के लिए जो भी कार्य यूज़ में लाया जाता है उसे हम जनरल फंक्शन के लिए कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद कुछ आपके इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस भी हैं जो exam मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपके exam में पूछ सकता है। तो एक आता है आपका इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट। तो इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट होती है तो ये हम कह रहा MS Excel में यूज़ की जाती है, ठीक है। लोटस, लोटस 123 है और की स्प्रेड है, ये आपको जो मैं नाम बता रहा हूँ ये आपको याद रखना है। आपका ओपन क्लैक है, ये आपके जो चार है ये आपके इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। और इसके थ्रू हम क्या करते हैं, हम हमारी जो भी कैलकुलेशन होती है ये आपकी इस टाइप की स्प्रेडशीट रहती है, उसमें ये हम लोग काम करते हैं, ठीक है। इसमें हम कोई भी चीज़ बना सकते हैं। और फिर हमारा आता है उसके बाद MS Word आ गया, ठीक है। MS Word की बात कर लेते हैं तो ये जो हमारा इसको MS Word में भी कहते हैं और इसमें जो भी चीज़ें क्या करते हैं, ये जो कंप्यूटर की स्क्रीन पे जो हमारे डॉक्यूमेंट को तैयार करने के लिए, डॉक्यूमेंट को रेडी करने के लिए हमें MS Word की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल की बात कर लें तो हमारा MS Word हो जाता है, आपका वर्ड पैड हो जाता है, ठीक है, वर्ड स्टार हो जाता है। ये जो नाम मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको याद रखने हैं, क्यों? क्योंकि कई बार ये पूछा गया है कि ये होता है नहीं होता है, तो हम लोग अगर इनके नाम पहले नहीं सुने होते हैं तो हम क्या करते हैं, गलत कर लेते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको सारे के सारे नाम बता रहा हूँ, तो आपको सारे के सारे नाम याद रखने हैं, ठीक है। MS Word की बात कर लें तो इसमें वर्ड स्टार होता है, MS Word होता है, वर्ड पैड होता है, की पैड होता है, ओपन राइटर होता है, ठीक है। ये सारे आपके क्या है, वर्ड प्रोसेसर के नेम है। इसके बाद आता है आपका कंप्यूटर ग्राफिक्स। क्या आता है? कंप्यूटर ग्राफिक्स आता है। तो जो भी हमारी देखिए डिज़ाइन हो गई, ग्राफ हो गया, और मतलब कोई भी चार्ट हो गया, इनको बनाने के लिए हम क्या होता है, कंप्यूटर ग्राफिक्स का यूज़ किया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल की बात कर लें तो जो हमारा कैड होता है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, और कैम हो गया कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो ये सारे हमारे कंप्यूटर ग्राफिक्स के एग्जाम्पल हैं। अब डीटीपी क्या होता है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है। और इसको किस लिए यूज़ किया जाता है, हमारा कोई भी मतलब कोई भी बुक को हमें पब्लिश करना है, ठीक है, पब्लिकेशन के लिए हमारा डीटीपी यूज़ किया जाता है। डीटीपी का फुल फॉर्म है डेस्कटॉप पब्लिशिंग है, ठीक है। DISMS होता है, इसका फुल फॉर्म होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और डेटाबेस सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो ये इसका चीज़ें हैं, तो आपको मैंने बताई हैं, तो ये आपको सारी की सारी याद रखनी है। इनके नाम आपको याद रख लेने क्योंकि इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो हम, हम जो ऑब्जेक्टिव करेंगे वो आपको बता देंगे। जो हमारा रिपोर्ट जनरेटर होता है, ये हमारी कोई भी रिपोर्ट को जनरेट करने के लिए, तैयार करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसका एग्जाम्पल की बात कर लें तो हमारा आरपीजी है, इसका आपका एग्जाम्पल है। आरपीजी का है, क्या फुल फॉर्म है आपका आरपीजी का, रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर होता है, ठीक है। अकाउंटिंग पैकेज, अकाउंटिंग के वर्क के लिए जो यूज़ में लाया जाता है उसे हम अकाउंटिंग पैकेज कहते हैं। इसका जो एग्जांपल है वो आपका टैली है, और टैली के बारे में आप सभी जानते होंगे। अब इसके बाद आपका आ जाता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है ये भी आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड पूछा जाता है। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है, यह एक छोटा सॉफ्टवेयर है जो ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्य के क्षमता में वृद्धि करता है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है, ये क्या होता है, ये हमारा एक स्मॉल सॉफ्टवेयर होता है। क्या होता है आपका, स्मॉल स्मॉल सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम की ऑपरेटिंग सिस्टम की वर्किंग कैपेसिटी को इम्प्रूव करने के लिए, इम्प्रूव या फिर इंक्रीज, इम्प्रूव या फिर इंक्रीज करने के लिए यूज़ किया जाता है, के लिए यूज़ किया जाता है, उसे हम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। अगर हम इसके एग्जांपल की बात करें तो disk formatting, disk cleaning, backup programming, disk compression, compression होता है, ठीक है। अगर डिस्क फॉर्मेटिंग की बात कर ले तो क्या होता है, या हार्डवेयर या दूसरे स्टोरेज माध्यम को उपयोग करने के पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के अनुकूल बनाने में सहायता होता है, मतलब सहायता करता है। मतलब जैसे कोई भी चीज़ हो गई जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में नहीं चलती या थोड़ा सा स्लो चलती है, क्योंकि आपने फ़ोन में कई बार देखा होगा, तो क्या होता है उसको अनुकूल बनाने के लिए डिस्क फॉर्मेटिंग का यूज़ किया जाता है। और डिस्क क्लीनिंग का क्या होता है, जब हमारी कोई भी हार्ड डिस्क होती है या फिर आपने अपने फ़ोन में देखा होगा तो आपको एक क्लीनिंग टाइप का एक ऐप होता है जिसमें आप एक बटन दबाते हैं तो वो आपके मतलब मोबाइल में सिस्टम में जितनी भी चीज़ें मतलब बहुत सारी दो एम बी, चार एम बी, दस एम बी, बीस एम बी की जो भी फालतू की चीज़ें होती हैं वो डिलीट कर देता है, उसे क्लीन कर देता है। तो उसके लिए हमारा डिस्क क्लीनिंग होता है। ऐसे ही आपका सिस्टम मतलब जो हमारा सिस्टम होता है, डेस्कटॉप होता है, उसमें भी सेम ऐसा ही प्रोसीजर होता है।
बैकअप प्रोग्राम, उसमें क्या होता है, अगर आपका कंप्यूटर या कोई चीज़ में कोई चीज़ प्रॉब्लम है या कोई प्रॉब्लम कर रही है तो आप अपने सिस्टम में एक बैकअप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बैकअप प्रोग्राम होता है। और अगर आपकी डिस्क की फाइल, मतलब कोई भी आपकी डिस्क है ये आपकी दस जी बी की, ठीक है, तो आपको क्या है ये कंप्रेस करके आप इसको पाँच जी बी में भी क्या करते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी कंप्रेसर के थ्रू हम उसकी जो फाइल है उसकी साइज़ को कम कर देते हैं, ठीक है, इससे उसकी स्टोरिंग कैपेसिटी हमारे कंप्यूटर की बढ़ जाती है। अब इसके बाद आता है वायरस स्कैनर, डीबगर। डीबगर आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। डीबगर क्या आपका वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। वायरस स्कैनर जो हमारे कंप्यूटर होता है उसमें हमें वायरस को स्कैन करने के लिए कुछ एप्लीकेशन दिए होते हैं, उनके थ्रू हम अपने कंप्यूटर में वायरस को स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। अब डीबगर क्या होता है, ठीक है, डीबगर को जानने से पहले आपको एक चीज़ जानने की बहुत ज़रूरत है कि हमारी क्या होती है, बग क्या होता है। बग, डीबगर से पहले एक वर्ड आता है बग। बग क्या होता है, देखिए कंप्यूटर की भाषा में बग एक प्रोग्राम में गलती है। क्या है, जैसे हम देखिए हमारा कोई प्रोग्राम है, ठीक है, प्रोग्राम में कोई गलती हो गई, मतलब हमारा गलती हो गई या मतलब बोल सकते हैं कि हमारी कोई एरर हो गई, ठीक है। एरर को सर्च करने, एरर को सर्च करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, बग कहा जाता है। एरर को मतलब प्रोग्राम में एरर को सर्च करने को बग कहेंगे और मतलब सर्च करके उसको करेक्ट करते हैं, मतलब गलती है, गलती को हमने सही कर दी तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम डीबगिंग कहेंगे, डीबगिंग कहेंगे। इसका कई बार एग्जाम में पूछा गया कि बग, बगिंग क्या, बग क्या होता है, डी, इसमें तीन चीज पूछा गया आपका कि बग क्या होता है, ठीक है। दूसरा पूछा गया है डी, डीबगिंग क्या होता है, ठीक है, और तीसरा होता है आपका डीबगर, डीबगर क्या होता है। तो आपको ये चीज, तीनों चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर आपको ये तीनों की तीनों चीज़ें पता है तो आपका मतलब एग्जाम में कैसे भी क्वेश्चन घुमा फिरा के कैसे भी पूछेगा तो आप उसे सही बता पाएंगे। तो बग क्या होता है, मतलब कोई भी हमारा प्रोग्राम होता है, देखिए प्रोग्राम में ही सारी चीज़ें होती हैं। प्रोग्राम में क्या होता है, प्रोग्राम में हमारी एरर को ढूंढना क्या कहलाता है, बग कहलाता है, और ढूंढ के उसको क्या करना है, करेक्ट कर देना है, मतलब सही कर देना है, वो हमारा क्या कहलाता है, डीबगिंग कहलाता है, ठीक है, डीबगिंग कहता है। और जिस सॉफ्टवेयर के बाद डीबग मतलब जिस मतलब और जिस सॉफ्टवेयर के मतलब क्या होता है, जिस सॉफ्टवेयर से हम उसको चेंज करते हैं उसे क्या कहते हैं, मतलब मतलब प्रक्रिया को सही करते हैं, सुधार करते हैं, उसे हम डीबगर कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप नीचे हमें कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम उससे रिलेटेड भी आपको एक शॉर्ट वीडियो बना के समझा देंगे। अब इसके बाद आता है हमारा एक आपका क्या है, फिर क्या है आपका फेच एग्जीक्यूटिव फाइल, ठीक है। ये क्या होती है, देखिए डाटा तथा उनके ऊपर कार्य करने वाले प्रोग्राम सर्वप्रथम ऑपरेटिंग सिस्टम के रैम में लोड होते हैं और सीपीयू उन डाटा का प्रयोग करता है, ठीक है। मतलब कोई भी चीज़ है, अगर हम काम कर रहे हैं तो उसका जो डेटा होगा वो कहाँ पे आएगा, आपका रैम में स्टोर होगा। कहाँ पे स्टोर होना है आपका, रैम में होना है। कहाँ पे, रैम में होना है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। इसमें तीन है, फेच, डिकोड और एग्जीक्यूटिव। फेच क्या होता है, फेच होता है मतलब सबसे पहले जो सीपीयू होता है, ठीक है, रैम से डेटा, रैम से डेटा तथा प्रोग्राम, रैम से डेटा और प्रोग्राम फेच, फेच कर अपनी इंटरनल मेमोरी एरिया में कलेक्ट कर लेता है, ठीक है। ए-, एक मिनट से मैं आपको और क्लियर बता दूं, जैसे इसको बड़ा करके ऐसे समझा दूं जिससे आपको ये चीज़ ईजिली और आसानी से समझ में आ जाएगा। अगर हम फेच की बात कर लेते हैं तो हमारा देखिए जो सीपीयू होता है, ठीक है, सीपीयू क्या करता है, रैम से जो हमारे डेटा होते हैं और प्रोग्राम होते हैं, डेटा और प्रोग्राम को क्या करता है, फेच कर internal, internal memory, internal memory area में क्या करता है, कलेक्ट कर लेता है, स्टोर कर लेता है। जो सीपीयू होता है, देखिए सीपीयू में क्या होता है आपको पता है कि सीपीयू में आपकी तीन चार ड्राइव होती हैं, तो उनसे क्या करता है, रैम से जो डेटा प्रोग्राम होता है उसे फेच करके जो इसकी इंटरनल मेमोरी होती है रोम, उसमें क्या कर लेता है, ये कलेक्ट कर लेता है। फिर उसके बाद डिकोडिंग क्या होती है, तो मतलब उसने कलेक्ट कर लिया, फिर क्या होता है, वो सीपीयू क्या होता है, उससे प्राप्त करके जो इंस्ट्रक्शन उसे प्राप्त होते हैं उसे वो डिकोड करता है और पता करता है कि उससे प्राप्त डेटा के ऊपर क्या निर्देश देना है। मतलब क्या किया उसने, वहाँ से डेटा को ले लिया, अब उसे इंस्ट्रक्शन किया और फिर पता कर रहा है सीपीयू की उसमें हमें क्या डिकोड करना है, डिकोड करने के बाद उसमें हमें क्या वर्क करना है, उस डेटा पे जो हमारा ये डेटा है इसमें क्या वर्क करना है वो हमारा डिकोड कहलाता है। और एग्जीक्यूट क्या कहलाता है, जब उसमें उसमें क्या किया, वास्तव रूप से डेटा को प्रोसेस दिए गए निर्देशों के अनुरूप होता है जिसके फलस्वरूप प्राप्त प्रमाण रजिस्टर में संग्रहित हो जाता है। तो मेन क्या है, देखिए एक आपको ये याद रखना है कि जैसे ये आपका हो गया सीपीयू हो गया, ठीक है, और सीपीयू के अंदर आपकी क्या होती है, मदरबोर्ड होती है, मदरबोर्ड होती है, ठीक है। मदरबोर्ड में आपका रैम लगा होता है, ठीक है। तो अब क्या होता है, जैसे ही हमने कंप्यूटर को ऑन किया तो कंप्यूटर क्या करता है, रैम के पास जाएगा और रैम से उसे जो वर्क करना है, ठीक है, जो वर्क करना है उसको यहाँ से लेके अपने रोम में ले आएगा, ठीक है। रोम पे लाने के बाद क्या करता है, यूपीयू देखता है कि इसको इसमें क्या काम करना है और कैसे करना है, और उस काम को करने के बाद काम करके उसको वापस दूसरी आपकी वापस जो समझ लीजिए एक हार्ड डिस्क है उसमें भेज देता है। तो इस प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, फेच एग्जीक्यूटेड साइकिल कहते हैं।
ठीक है, तो ये जो थी आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैंने आपको सारी की सारी बता दी इस वीडियो में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे अभी आप लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिए। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप नीचे हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ ही साथ आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमारा जो Telegram Channel है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाता है, उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हम क्या करते हैं, डेली हमारे आपके क्विज चल रहे हैं, तो क्विज आपके हो गए, हिंदी का हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, कंप्यूटर हो गया, आपका टेक्निकल हो गया, तो डेली सभी के क्विज चलते हैं, तो आप वहाँ पे जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपका देखने के लिए धन्यवाद। जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपका जल्दी ही अपलोड हो जाएगा।